पटना में जीतन राम मांझी ने ट्वीट कर अब साफ कर दिया है कि सोशल साइट एक्स पर उन्होंने लिखा है कि मैं आज दोपहर 12 बजे आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के आवास पर आयोजित कार्यक्रम में शामिल रहूंगा। गया और बिहार के लोगों के लिए यह शुभ समाचार है, लेकिन खासकर ये शुभ संकेत मांझी के लिए भी है। जिस तरह से लगातार ये खबरें आ रही थी कि मांझी नाराज चल रहे हैं, कहीं ना कहीं इन सभी खबरों पर ट्वीट कर मांझी ने स्वयं विराम लगा दिया है।
देखिए, आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तीसरी बार जो है शपथ ग्रहण लेंगे प्रधानमंत्री पद के लिए, लेकिन सबसे बड़ी खबर ये आ रही है कि जीतन राम मांझी जो है वो नाराज चल रहे थे। सबसे बड़ी जो अभी तक की खबर थी कि जीतन राम मांझी नाराज चल रहे थे, लेकिन सोशल साइट एक्स पर एक ट्वीट आता है जीतन राम मांझी का, जिसमें लिखा हुआ आता है कि आज दोपहर 12 बजे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के आवास पर कार्यक्रम में शामिल होऊंगा और बिहार के लिए, गया जी के लिए बहुत बड़ी खबर है। जय बिहार, जय गया। तो समझ सकते हैं आप कि जिस तरह से नाराजगी चल रही थी जीतन राम मांझी की, लगातार ये खबरें आ रही थी कि कैबिनेट में जगह तो मिलेगी लेकिन कैबिनेट राज्य मंत्री का दर्जा मिलेगा। लेकिन जिस तरह से अभी जो ट्वीट आया है ग्यारह बज के दो मिनट में, कहीं ना कहीं ये संकेत जरूर है कि जीतन राम मांझी जो नाराज चल रहे थे वो अब कहीं ना कहीं उनको खुश करने के लिए उनको जो है कैबिनेट मंत्री का दर्जा दिया जाएगा, केंद्रीय मंत्री का दर्जा दिया जाएगा, ना कि केंद्रीय राज्य मंत्री का दर्जा दिया जाएगा। फिलहाल आज संध्या वेला में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो है तीसरी बार, मतलब मोदी 3.0 जो कार्यक्रम है, जिस तरह से मोदी आज तीसरी बार शपथ लेंगे प्रधानमंत्री पद के लिए, केंद्रीय मंत्रिमंडल का जो है मंत्रिमंडल जो है उसका भी विस्तार किया जाएगा। अब देखना यह है कि किसको मंत्रिमंडल में जगह मिलती है। बने रहिए raftaar media के साथ। पटना से मैं।